एक छोटे से गांव में एक लड़का रहता था, जिसका नाम मोहन था। मोहन बहुत ईमानदार और मेहनती था। वह गांव के खेतों में काम करके अपनी पढ़ाई और परिवार का खर्च उठाता था। एक दिन मोहन खेत में काम कर रहा था कि उसे एक सोने की अंगूठी मिली। अंगूठी को देखकर मोहन समझ गया कि यह किसी अमीर व्यक्ति की हो सकती है। उसने सोचा कि अंगूठी को अपने पास रख लेना आसान हो सकता है, लेकिन उसकी ईमानदारी ने उसे सही रास्ता दिखाया। मोहन ने अंगूठी को गांव के मुखिया के पास ले जाकर सौंप दिया। मुखिया ने अंगूठी देखकर मोहन की ईमानदारी की तारीफ की और कहा, मैं इसे बाजार में दिखाऊंगा और जो भी इसका मालिक होगा उसे वापस कर दूंगा। कुछ दिनों बाद एक अमीर व्यापारी ने आकर अंगूठी की पहचान की और उसे वापस ले लिया। व्यापारी ने मोहन की ईमानदारी को देखकर उसे धन्यवाद दिया और उसे एक बड़ा इनाम देने की पेशकश की। लेकिन मोहन ने विनम्रता से इनाम स्वीकार करने से मना कर दिया और कहा, मेरे लिए ईमानदारी ही सबसे बड़ा इनाम है। समय बीतने पर गांव में एक बड़ा सूखा पड़ गया और सभी किसान संकट में आ गए। मोहन के पास बचे हुए अनाज के कारण वह अपनी जरूरतों को पूरा कर सकता था, लेकिन उसने सोचा कि गांव के बाकी लोगों को भी मदद करनी चाहिए। मोहन ने अपने सारे अनाज को गांव के लोगों में बांट दिया, जिससे सभी को राहत मिली। गांव वालों ने मोहन की ईमानदारी और दया की बहुत तारीफ की। गांव के मुखिया ने कहा, मोहन की ईमानदारी ने हमें सिखाया कि सच्चा धन सच्चे दिल में होता है। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि ईमानदारी और दया का मार्ग हमेशा सही होता है। सही और ईमानदार व्यवहार से हमें सच्चा सम्मान और संतोष प्राप्त होता है और हम दूसरों की मदद कर सकते हैं।